स्वागत है आपका Yojna gyan4u में और आज हम बात करने वाले हैं पोस्ट ऑफिस की कुछ ऐसी स्कीम्स के बारे में जो आपके लिए फ़ायदेमंद होगी, क्योंकि उसमें इंटरेस्ट जो है, ब्याज आपको काफ़ी ज़्यादा मिलने वाला है। तो इसके बारे में बात करेंगे कि पोस्ट ऑफिस में कौन-कौन सी ऐसी स्कीम्स हैं जो आप इसमें सेविंग कर सकते हैं और आपको सिर्फ इसमें सौ रुपये, पाँच सौ रुपये या हज़ार रुपये से सेविंग कर सकते हैं। जी हाँ, सबसे कम अमाउंट सौ रुपये से आप स्टार्ट कर सकते हैं और आपको इसका जो रिटर्न है वो काफ़ी ज़्यादा मिलने वाला है। तो जानेंगे डिटेल में जानकारी क्या है, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें वीडियो को दोस्तों के साथ और रिश्तेदारों के साथ, ताकि उनको भी ये जानकारी मिल सके और वो भी अपने पैसे सेव कर सकें। और अगर आप पहली बार आए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की जानकारी तुरंत मिल सके। अगर आपके मन में कोई सवाल है या कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और कौन सी आपको स्कीम ज़्यादा पसंद आई है और कौन सी स्कीम है जिसमें आप पैसे अपना इन्वेस्ट करते हैं वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। बढ़ते हैं जानकारी की तरफ। जब भी निवेश की बात आती है तो पोस्ट ऑफिस की स्कीम काफ़ी ज़्यादा काम आती है। पोस्ट ऑफिस के ज़रिए काफ़ी सारी स्कीम्स लागू की जाती हैं जिसमें केवल सौ रुपये, पाँच सौ रुपये और हज़ार रुपये से भी निवेश की शुरुआत की जा सकती है। वहीं अगर आप निवेश करने के बारे में विचार बना रहे हैं तो पोस्ट ऑफिस की स्कीम काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकती है, क्योंकि इन स्कीम्स में आपको बेहद ही कम निवेश करना होता है, साथ में रिटर्न भी ताबड़तोड़ मिलता है, यानी कि ज़्यादा मिलता है। आपके पास निवेश करने का शानदार मौका है। सबसे पहले बात करेंगे पोस्ट ऑफिस की आरडी स्कीम के बारे में। पोस्ट ऑफिस की आरडी स्कीम एक गुल्लक की तरह है। इसमें हर महीने एक फिक्स रकम लगातार पाँच सालों के लिए जमा की जाती है। मैच्योरिटी पर ब्याज सहित राशि वापस मिलती है। इस समय स्कीम पर छह पॉइंट सात फीसदी के हिसाब से ब्याज प्राप्त हो रहा है। कोई भी शख्स इस स्कीम में सौ रुपये से भी निवेश शुरू कर सकता है। दूसरे आ जाता है पोस्ट ऑफिस की टीडी स्कीम। पोस्ट ऑफिस में चलने वाली एफडी स्कीम्स को पोस्ट ऑफिस की टीडी स्कीम कहा जाता है, जिसमें एक, दो, तीन और पाँच सालों तक के लिए एक साथ पैसा जमा किया जाता है। टेन्योर के हिसाब से ब्याज दर अलग-अलग होती है। एक साल पर छः पॉइंट नौ फीसदी, दो साल पर सात फीसदी, तीन साल पर सात पॉइंट एक फीसदी और पाँच सालों पर सात पॉइंट पाँच फीसदी के हिसाब से ब्याज मिलता है। इसमें आप कम से कम एक हज़ार रुपये जमा कर सकते हैं।
आगे आ जाती है पोस्ट ऑफिस की एम आई एस स्कीम, जिसमें पोस्ट ऑफिस एम आई एस में भी कम से कम एक हज़ार रुपये से निवेश कर सकते हैं। मैक्सिमम निवेश सिंगल खाते में नौ लाख और ज्वाइंट खाते में पंद्रह लाख रुपए तक है। मंथली ब्याज के द्वारा कमाई जाने वाली इस स्कीम में सात पॉइंट चार फीसदी के हिसाब से ब्याज मिलता है। आपकी राशि को पाँच सालों के लिए जमा किया जाता है और उसके बाद मूल रकम वापस कर दी जाती है। आगे आ जाती है पोस्ट ऑफिस की पीपीएफ स्कीम। पीपीएफ एक ऐसी स्कीम है जिसमें पंद्रह सालों तक चलाना होता है। इसमें कम से कम पाँच सौ रुपये का सालाना निवेश किया जा सकता है। मैक्सिमम निवेश एक पॉइंट पाँच लाख रुपए सालाना मिलता है। इस स्कीम में सात पॉइंट एक फीसदी के हिसाब से ब्याज मिलता है। आगे आ जाती है पोस्ट ऑफिस की senior saving schemes. Senior citizen saving scheme one time deposit scheme है। इस स्कीम में कम से कम एक हज़ार रुपये से निवेश को शुरू किया जा सकता है। मैक्सिमम निवेश तीस लाख रुपए तक किया जा सकता है। बुजुर्गों के लिए चलाई जा रही पाँच सालों की इस जमा स्कीम पर सरकार आठ पॉइंट दो फीसदी के हिसाब से ब्याज देती है। रिटायर्ड लोगों के लिए ये स्कीम काफ़ी अच्छी है। आगे की जो पोस्ट ऑफिस की स्कीम है वो है एनएससी स्कीम की डिटेल में आइए जानते हैं। एनएससी में एनएससी में एक हज़ार रुपये की कोई भी नागरिक निवेश कर सकता है। मैक्सिमम निवेश करने की कोई लिमिट नहीं है। इस समय इस स्कीम पर सात पॉइंट सात फीसदी के हिसाब से ब्याज मिल रहा है। इस स्कीम में भी आप पाँच सालों के लिए राशि को जमा करके बेहतर ब्याज दरों का लाभ पा सकते हैं। आशा करते हैं कि ये आपको पोस्ट ऑफिस की कुछ स्कीम्स पसंद आई होंगी और आप इसमें निवेश भी जरूर करेंगे। और ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें कि आप कौन सी स्कीम में इन्वेस्ट कर रहे हैं और आपको कौन सी स्कीम पसंद आई है। आगे की वीडियो के लिए इंतजार करें। तब तक के लिए धन्यवाद।